हलो स्टुडंट आज आपने धोरण बार केमेश्ट्री मा चप्टर नंबर एक घन अवस्था नी वाद करी सो घन अवस्था सब्द जारे यादावी जाये तेनी सथे तमने बीजा बे सब्दों यादाव से ए छे प्रवाही अने वायू आँ त्रौं जो तमे वाद करो छो घन प्रवाही वायू ए जी चे ए तमें कई सको छो एक द्रव्य नी भ hostel वति कवस्था हो छे द्रव्योनों कंसेप आपने खबर अच्छे कि एसुचे पन जो आप भोतिक अवस्थानी वाद करिये तेनामा प्रवाही अने वायू आप बे सब्द साथे एक बीजु जुडायलू छे एचे एनों द्रव गुंधर्म द्रव जेने आपने इंगलिश मां कईसुट फ्लोईड द्रव नी खास्टे तेवी छे कि वही सके छे जारे घण मां तमे ओ कईसको छो कि वही सकता नथी अन्ना वही सक्वा माटे नू काराण छे एम ना अनुओ वच्चे नू अंतर आ कॉंसेप्ट तमे 11 मां संपुण देते भणिया आया छो कि घण प्रवाई आने वाय वच्चे नू डिफ्रेंस चुछे केम इरिते केम आपने द्रव कईये छे नू काराण पन आपने खबर छे के वायो मां अनुओ अनुओ अनू अंतर सवथी वधारे छे एतले केम नी वच्चे आनुओ आनुओ आकर्शन बर सवथी ओच्चु छे प्रवाई मा एना करता थोड़ू कवधारे छे जरे घन मा सवथी वधू आंतराविया कशन बल रहेलू छे जेना काने एना मा वही सक्वानों गुंधर्म रहेलो नथी आव प्रांत आज गुंधर्म ना काराणे तमे कई सको छो कि घन पदार्त जे छे ए द्रण होय एकले के मजबूत होय छे विद्यूतना वाहक होय छे अने एना आधारे तमे कई सको छो कि घन पदार्त होचे छे एनू उप्योग घनी बदी जे गयाये थाई सके छे घननी बीजी घनी गाहा लाक्षान इकता होचे जेनके तमे एने कई सको छो जाये एना पर दबाण के ताप्मान अपलाई करो छो तेहना उपर एकली असर थती नती dalam गणने तमें दबावी सकता नथी, ए अ दबनिय छे, एना उपर दबाणनी नहिवत असर थाई छे, आवस्तु आपना आगलना चेक्टर मा पन जोई चोग्या छे, आ उपरांत गणनी अंदर बे परस पर विरुद्ध परिबडो जोवा मड़े छे, जेना मा पेलू जो कहिए तो एमा छे आंतर आणविया आकर्शन बल, आंतर आणविया आकर्शन बल जे छे, ए अनुओने एक बिजा साथे जोईन्ट राखवानों, एकले के जोडान करी राखवानों कुन्धर्मा दर्शावे छे, जारे एनी सामे एनी अंदर रहेली उस्मिय उर्जा, जेने आपन एव कैसा कोचो क्या बन्येनु प्रमार बैलनस मा रहे तो घन नी स्थिती अत्वा तो घन नु बंधार आणजे छे, बैलनस मा रहे छे, अहिया आंतर आणविया आकर्शन बल ना कारण एज एनुँ जारे तमे एक नीचा तापमाने वाद करो छे, इटले कि नोर्मल टेम् प्रिषितीना और गहन जे छे, एक उयप आणविया, प्रिषितीमा बैलनस रही सके छे, आनी एंदर सामाने रित आपड़े एऊ कैह सके छे, के अना कणों जे छे उसमियं उर्जान आकार सामाने दोलनों दर्सावे छे उसमे उर्जाना खास जे लक्षोनमा तमने जेम वाद कई दिदी छे के द्रड छेन एना जाधारे तमेने कई सको छो के नामा एक निष्चित आकार पण छे औने निष्चित कद पण छे ए विद्यूत न वाहक छे कारण के अनी अंदर कणो नी छे एक बिलकुल नजीक जोडाईला छे जेथी ते इलेक्टरिसिटी नू वहान करी सका छे आनी अंदर घटक कणो छे छे निष्चित स्थान दर्शावे छे औने तेमनी मध्य स्थिती नी आस पास ते दोलन करे छे ओ के वाई ए असंकोचनिय अत्वातो अदबनिय छे आज ए स्था घनपदार्थ मल्या छे ए घनपदार्थ ने सामान्य जो एमनी घटक कणो नी गोठावनी ना आधारे एमने बे पात मा विभाजित करवा माया ए बे पात हता अस्पटिक माई अने स्पटिक माई स्पटिक माई अने अस्पटिक माई बन्य नी अंदर पर्टिकिलर पर्माणों अने घटक कणों नी गोठावनी जे छे ए थोड़ीक माईनर अलग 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 छे तो आपने स्पटिक माई अने अस्पटिक माई वच्चे नो तफावत समझे તફાવાદ માં સવથી પેલા આપણે લઈસુએના આકાર વિશેની વાદ કરીએ સ્પટિક માટે એવુ કેવાય છે કેના માં ચોકસ લાક્શણીક ભોમીતિક આકાર છે જારે તમે આ સ્પટિક માટે એવુ કઈસકો છો કે અન્યનીત આકર ધરાવે છે જારે સ્પટિક મે પદાર્થ હે કઈસકો છો જારે સ્પટિક મે પદાર્થ હી વાદ કરીસો તો સ્પટિક મે બધધા જે અનુઓ હસે એ અનુઓ એક બીયા સાથે એક ચોકકસ આકારમાં એક ચોકકસ કરમમાં ગોટફાયલા છે અનુઓ છે એવુ તમે ગણત્રિમાં લઈ સાકો છે તો એયાં જારે તમે દેખ્શો તો સ્પટિકમાઈ પદારથોમાં અ પદારથોમાં નિષ્ચિત આકાર હોતો નથી એટલે કે એની અંદર કોઈપણ ક્રમ બદ તમને એનો જે આકાર કઈએ આપણને જોઆ મલતી નથી આજે એનામાં જારે સ્પટિગ મે પદારથોના આકાર માદ કરો છો તો આનામાં તમને એન આમો વિસ્તાર જો આમળ છે એનામાં તમને એની સીમા હોય છે એનામાં કઈ સકાય છે કણો ની ગોઠાંણી એક ચોકાસ કરમની સીમા જોવા મલતી નથી અયાં તમે જો એવુ કઈ શકો છોકે ગોઠાવની ની સીમા હોય એક વિસ્ત તમને અની ચોપડી મા પણ આક્રુતી આપી દી છે તમે રેની અંદર બે ઓધાણ આપ્યા છે આકાર માટે જો મટે એનો આકર અનીયમીત્ર છે આનામાં આકર એનો નીયમીત છે આહીયા અસ્પટીક માઈ ઘનપદાર્તની રચના પ્રવાહીને સમાન છેઓ તમે કઈ સકો છો અને એટલા માટેજ તમે પટીક ઇલજારે ગુંધરમની વાત કર્સો તો પીજો કોંસેપટ લઈએ જેના આધારે તમે આવસ્તુ કઈ સકો કે સાચા ઘનમાવે છે કે આભા સેખનમાવે છે જેંકે ગલણ બિંદુ ની વાદ કરીએ તો ગલણ બિંદુ જો અસ્ફટિક માટે કે કે સો તો ફરીથી એ કે ઉં છે ચોકતસ ચે ચોકતસ અને લાક્શણ એક તાપમાને એ પિગળે છે એટલે કે આના માટે તમે એક તાપમાન ફિક્સ કે ચો અને એક તાપમાને એક પિગળે જારે અસ્પટિક માટે તમે તાપમાની તમને રેંજ મલ સે રેંજ મલ સે એનામાં તમે ફિગ્સ કઈ સકતા નથી અસ્પટિક માઈ ઘનપદાર થોની બંધાણી લાક્ષણ એક તાઓ પ્રવાહી જેવ અને એના કારણે જે હના માં પ્રવાઈની જેમ વહંણ કરવાનીક શમતાપણ રહેલી છે વેવાનો વલણ જોા મલે અને એટલા માટે એને આભાસી ઘણ અથવાતો અતી શીત પદારત કઈ શકાઈ છે પદારત માવા કોઈ પ્રકાની લાક્ષણ ઇક્તવા જોા મલતી નથી એ તમારો જોા જવસો તો પટીક્લર ફીક્સ એક સોલિડ પદારત છે એટલા માટે અને સાચા ઘણ કેવાઈ છે આની અંદર ના વહવાનો ગુંધરમ છે ના તમે અને કોઈ એક ઘટ પ્રવાઈ તરીકે કંચિડર કરી સકો છો આ થયું તમારા ગલદ બિંદુ અને સભાવની વાત હવે નેક્ષ્ટ જો લઈએ એ છે એ ગુંધરમ આયો છે જને કેવાઈ ગુંધરમા ચિરાડ ગુંધરમા એટલે જો સાધી સિંપલ વસ્તુ સમજ્ય તો તમે કુઈ એક ઘનપદારથ ને જારે એમની જે સપાટી મળી છે એલે જારે તમે એને કટ કરીદો અને એ જો સપાટી સુવાળી મળે છે સાધી મળે છે તો એ કા પ્રકાનો ઘણ કે વાસે સ્વાટી મળે ઘણ પ્રકાનો એલે કે જારે તમે એને બે ભાગમાં વિભાજિત કરો છો એ બે ભાગમાં વિભાજિત કરતા તમને એ ભાગ જે મળે છે એ બંને ભાગની સપાટી કે મળે સુવાડી મળે અને એના કાણે તમે એને કઈ સકો છો કે એના માં ચિરાડનો ગુંતરમાં રએલો છેવુ કેવાં જારા એન્યા જારે કમે કર્સો તો બે ભાગની સપાટી તમને અનીયામીત મળે છે આથવાતો તમે કઈ સકો છો છો કે પેર કઈ ને સમજું હોય તો તમે એને સમ્જી સકો છો કે તમારે ઉકો ઉધારન લેવાનું એવી વસ્તુ લઈ સકો આની અંદર જો બીજી વાર્ત કરીએ છો એ છે અની ગલન ઉસમાં ગલન ઉસમાં સામાને રીતે લેવા જાવ તો એ ગલન ઉસમાં પણ કેવી હોય છે ફીક્સ સે જારે આમાં તમને નિષ્ચિત ગલન ઉસમાં મલતી નથી કારણ કારણ કે આ પતીક મઈમાં તમારી પાસે ગલન બિંદુજ જો ફીક્સ નથી તો એની ગલન ઉસમાં ફીક્સ કઈતે હવાની છે આ ગુ વિશમ દેશિક તાનો જે મતલબ થાય છે એનો માં તમને ઉકે છે સપોસ કે મારી પાસે અનો ની રચના આપણે જો જોઈએ આવી રીતે બે અલગ અલગ પ્રકાના પરમાણો ભેગા થય અને એક અનો બનાવતા હોઈ એક સઈયો જન બનાવતા એક ઘન આસ પટિક મઈ ની વાદ કરીસુ તો અસ પટિક મઈ જે છે સમ દેશિક છે સમ દેશિક કન સમ દેશિક સભાવ જે છે તેના મે એઓ કે છે કે જારે કોઈ યાંત્રીક મજબુતાય આ ગુંધરમો અમું કાપ્યા છે કે યાંત્રીક સ્વટીક મે પધાર્થ છે તમે આ ગુંધરમો એને કૂઈ પણ જિગ્યાએ થી માપુ છે તો એમનો જે પ્રમાણ હસે बद्धी जग्याये तमने केवो मलसे एक सर्खू आम थवानू कारण ए छे के तेमनामा लामबा विष्टानो क्रम होतो नथी थोड़ा कंतर पछी एनू स्थान बदलाई जाये छे अनू उनी जे क्रम हतो ए जड़वातो नथी एटला माटे जारे बद्धित दिशाहों मा तमें एकंदरें आ गुंधर्म माफवानों ट्राय कर सो तेनी वेल्लू तमने के मलसे एक सर्खी एटला माटे ने केवाई छे समदेशिक घन पन जारे तमें स्थाटिक माईमा वाद करो छो तो ये वस्तु थती नथी एनू कारण स्थाटिक माईमा आपने जेम किदू के अणू ओजे छे एक क्रम माँ वेवस्तित गोठ वाईला छे अन्ने एना ध्वारा एक स्थाटिक आखो तयार करे छे तो एना माँ जारे तमें कोई एक रिते ने भाग पाड़ो छो सपस के मैं एक रिते ने कट कर्यों तो तमें यह देखी सक्षो के आज लीटी नी बे बाजू छे तो बन्ने परमाणों बदलाई गया अवे आज जे कट आपी ओछे अपस के हुएने नाम आपी दो ए याने बी तो तमें देखी सक्षो के आरी इतना जो हूँ कट करू छो तो परमाणों एक बन्ने बाजू अलग अलग अलगाया एक सर्खू विभाजन थतू नथी पड़ एनी जे ग्याए जो हूँ आरी ते क टापू छो तो तमें आरी तना कटमा जो हूँ सको छो के या एक ब्लू पचिया रेड ब्लू रेड ब्लू एवी रिते परमाणों जे हता जे वेचाया एक परमाणों किवा वेचाया अलग अलग वेचाया अहूँ तमें देखी सको छो के जो हूँ C आने D प्रकार यानू विभाजन करू छो एने जारे करू छो तो ए बन्ने जे हरोड बनी छे ए बन्ने हरोड मा तमने परवाणों अलग-अलग प्रकार ना मल्या जारे तमे आ परिस्तिती मा जोई सको छो के यां पोईपन दिशा मा थी जारे हुआ गुंधर्मों मापी ते गुंधर्मों नी वेल् जुदा जुदा होई छे जारे आनाम मां बद्दाज भौतिक गुंधर्मों एक समान रेशे एटले यहां समदेशिक औने विशम देशिक ने जो समझ जुँ होई तो आ के हो आउसे आ विशम देशिक गुंधर्म धरावे छे बीजी भासामा कैसा को छो के भौतिक गुंधर्म जुदी जुदी दिशामा जुदा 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 होई छे जुदी जुदी दिशामा जुदा होई यारे आना मासु असे एक सर्खा असे एले तमारे यह पॉईंट्सों के वासे के विशम देशिक गहन माटे स्फटिक माटे विशम देशिक गहन जुदी जुदा जुद सम देशिक गहन जुदे आजे वस्तु थाई कई छे एना मा पटिकिलर तमारे जेरीतना अणुवनी गोठमी छे एना आधारे तमे एनो सभाव नक्की करियो छे आव उप्रांध जो वाद करिये तो सभाटिक मैं अने असभाटिक घन पदार्थोनी अंदर तमने जारे सभाटिक मैं पदार्थो भेगा थसे तो तमें जेम हम्रा अस्फटीक मैं माटे आपड़े किली दू क्वार्स काद जे छे रब्बर जे छे ए तमारा रोजिन दा जीवन माँ वप्राता गुंधर स्वारी अस्फटीक मैं घनपदार्थ हो छे जारे स्फटीक मैं माँ तमारी पासे काच छे बिजाज जिटला पन नॉर्मल छे ए नस्फटीक मैं घनपदार्थ हो अनी अंदर आत हुँ तमारों स्फटीक मैं अस्फटीक मैं घनपदार्थ नो तफावत जारे आवस्तु पुछाई चे बेम के त्रण मार्क मां तेना हिसाब ना मुद्दा लखवाना अने अभी ते पॉइंट्स बैना एने लखशो तो तमने थोडूक इजी पण पड़से एनने याद राखवानू अने एने सौल करवानू हवे आगल जो वात करिये तो आपने हमना स्पटिक मैं घनवी से भणी गया स्पटिक मैं घन्नी अंदे ना जे गुन्धर मों आया जेनी अंदे तमें एवु कई सकता ता के एमा फिक्सन ये निष्चेत क्रमबत आकार छे एना मा अनू जे विवसित गोठवाईला छे एना मा एक जे सीमा विस्तार तमने मली गव छे ए तमने मोटो मली जाए छे आज ए वस्तोबदी मली छे एना अदार छे स्फटिक मैं पधार थोनु वर्गीकरण करवा मा आविऊ ए वर्गीकरण मा तमने पटिकिलर अलग-अलग रिते वर्गीकरण जे रितनी हेतु तमे यू जे रितनी पद्धती तमे वाप्रो छे येना अधार येनु वर्गीकरण करवा मावी। ए गण्ये अलग भाग मा विभाजित करवा माया। ए चार प्रकाना बढ़ माँ वाणर वाल्स बढ़ जे न आपने कईसे किये छे के ये थोड़ू निर बढ़ प्रकान बढ़ छे बीजू आहिजाए छे आएनीय बं प्रकान बढ़ जेनामा तमे आयनो वच्चे नो एक प्र पितेच कही सको छो के धातुओ वच्चे ना बंद स्ट्रॉंग बंड बने छे अने छेलू आई जसे सह संयोजक प्रकार ना बंद आ जे चार बंद तमने मल्या छे ए चार बंद ना आधारे एमना चार कही सको छो तो चार घनमा एमना वर्गी करण थाया जिमके वानर वर्ष बंद धरावता जे घन अतो एने आणविया घन केवायू आईनिया बंद धरावता घन ने आईनिया घन केवायू धात्वीक बंद धरावता जे घन पने धात्विया घन पदार्थो केवाया अने सह संयोजक बंद धरावता जे हता एने सह संयोजक घन अत वित्वातो जाडीदार घन के वाया आम अंतरार ये बढ़ना आधारे येमने चार बढ़ आपने लिधा ने ये चार बढ़ना आधारे येमना चार घनमा वर्गी करन थे उ स्पटिक माई घन पदार्थोना विजा घणा बदा उदाहरणों छे जेना माँ पर्टिक्विलर एमने साधा उदाहरण ती समझी सके तो जनके आइरन छे कोपर छे सिल्वर ए बद्धा जे छे ए धातु जेवा तत्व छे एना तमे घन माँ कंसिडर करी सको छो सल्फर, फोस सल्फाइड, नेप्थेलिन जेवा सैयों जनों जे छे ए तमारा घन पदार्थ स्पटिक माई घन पदार्थ रच्वामा मददरू ठाय छे अवे आपड़े पटिक्विलर आ जे चार घन छे एनने आ छो गुंदर्मों ना आधार आत्वा तो जे छो पॉइंट से एना आध करी सु एचे आणिविय घन नी आणिविय घनना त्रोण प्रकार, पहलो प्रकार छे अ धुरुविय घन, बीजो प्रकार छे धुरुविय घन अने त्रीजो प्रकार छे हाइड्रोजन बंधीत प्रकार नो घन एटले तमारे जारे आणविय घन नीज वाद करवानी होई तो आणविय घन मा तमारी पासे त्रोण पर्टीकिलर अलग-अलग प्रकार ना घन थाई गया एमा जो सवती पल्लं आपने वाद करीशू ए छे अद्रूविय घनलय तो आणविय घन मा जो घटक-कण एवाद करो चे घटक-कण मतलाव एवु थाई चे के आ प्रकारनो घन साना थी बनेलो छे तो ए घटक-कणो मा आणविय घन जे छे ए अनुऊ थी बनेलो चे आम जुवा जाव तो आन्विय घंजे छे बद्धाज अनुव थित बनेला आवसे मा अध्रुविय होई ध्रुविय होई के हाइड्रोजन बंदी थोई अनुव थि बनेला जे आ घटक कणों छे अनुव एक बियासाते क्रम वाइस जोडाई जसे एक सीरीज बनावसे औने एक पर्टिकुलर आकार धारन कर से पण ए जोडान सांती मेडवे छे अथ्रा तो केवी रिते जोडाया छे तो एना माटे आपियु छे ए विशर्जन अथ्वा तो लंडन बल्थी जोडायला छे आप बल्व विशे तमें पेल्ला पण भणिया आया छो आ एक प्रकार नो निर्बल बल्चे जे अनुव वच्चे एक आकर्षन धराई राखे छे अने एना अधारे अनुव एक बियासाते जोडायला रेचे एनो जो भवतिक सभाव कहो छो काईके लंडन बल अथ्वा तो विशर्जन बल्थी जोडाया होए तो एतला ए स्ट्रॉंग बनवाना नथी एसु बनसे मृदू बनसे जेने तमें साधी भासामा नरम पाण कई सको छो समझो मृदू किदू छे पण एनामा कोई पण वहन सिलतानो गुंधर्मा रहेलो नथी ए सभाव मा पोचू छे पण तमें एव नहीं कैसको के प्रवाई तरीके वही जसे ए सक्या नथी खाली दबाई सको छो एर इतनो गुंधर्मेमा जोवा मलसे एना पाचलनो कारण पणे चे लंडन बल जे एक निर्बल बल चे जेना काणे अणुग वच्चनो स्पेस रेवानों आज गुंधर्मना काणे जे ये रे एनी विद्धि वहाक तानी वाद करवा मावी तो ए अवाहाक बने चे अवाहाक बनके चे के लना मा अद्रूविय काणो छे अद्रूविय घंकिदू चे एटले के लना मा कोईपन प्रकानी धूवियour ता रहेली नथी एवा काणों एवा तत्वों चुड़ायला छे कि जो इलेक्ट्रिसिटुनों वहन करे नहीं आज सितिना काणे आना जे गलन मिंदु जे छे एक घणाज नीचा छे काणकी स्थिति केवी छे मुरुदु तो इजीली ओगली जासे एटला माटे एनों गलन मिंदु खुबज नीचु छे उदाहरन माँ जो लईए तो आरगोन, CCl4, H2, I2, CO2, CO2 एटले एवब नहीं सब जानूं क्या कार्बन डायोकसाड वायो छे जे तम्हे सुको घण पदार्थ लोच, सुको बरफ, एने तम्हे कार्बन डायोकसाड जोए छे, पने घण सितिमा होए तेने सुकेवाई छे सुको बरफ तो आजे घण ना उदाहरणों छे, ए साना थया आणविय घण ना, लक्षणों सुकेवा मांगे छे, अने अनी अंदर दरेक पटिकिलर आणविय घण, आयनिय घण, धात्विय घण, अने ससयोज घण, एमा सुर इतनो जोवा मले छे, ए आपणे जोई सो अवे आपणे सेकंड जोईए, ए छे दरूविय आणविय घण, दरूविय आणविय घण नी वाद करिये, तो एना मा जे घटक कणों छे, अमला जेम किदू, के आणविय घणों अनू थीद बने छे, पण एना मा जारे बंधन बलनी वाद करी छे, अत्वा तो तमे कया बल्थी जोडाएला छे, तो एना मा आवसे दरी दरूविय दरी दरूविय पारस्परिक बल्ड, दरी दरूविय दरी दरूविय पारस्परिक बल्ड जे छे, एना मा आपणे आवस्तु पन तमे पहला भणिया आया छो, के एना मा बे अनू एक बिजाने सापेक्स मा प द्रूविय आन्विय घन पदार्थमा विभाजित करवामा आयू छे। द्रूविय आता जोवा मले छे परन्तु ये इलेक्ट्रिसिटीनों वहन करता नथी। कारण के ये बन्ने एक बिजानाज आकर्षण माज बिजीरे छे तो इलेक्ट्रिसिटीनों वहन करी सके नहे। गलन बिन्दू नीचा पण तमे एवो कैसे को छो के अ द्रूविय आन्विय घन हता एना करता वधू। काईके अ द्रूविय आन्विय घनना तो खुबज नीचा हता। तो एना करता द्रूविय ना वधारे एतला माटे ए फक्त नीचा छे। एना उदाहरर माँ तमने आपीदू छे घन SO2 घन NH3 अथा HCl लों गन आज ए उद्रूविय आन्विय घनना मले। आनी ए घजू लाक्षनिक्ता छे एछे ओडाना ताप माने वायू अथातो प्रवाई स्थितिमा रही सके छे। एटले जारे HCl नीवाद करो तो ए HCl वायू तरीके पन रही सके छे। ओडाना ताप माने आने प्रवाई तरीके पन रही सके छे। आथावू द्रूविय आन्विय घन विशनिवाद। हवे आपने आगल लईए तो ए आवसे हाईड्रोजन बंधित आन्विय घन नी वायाद करिये तो एना मापन घटक कणो तरीके अणुओ जोई छे छे। आने हाईड्रोजन बंध सब्द याद आवे एटले आपनने सवथी पेल्ला दिमाग मा आवी जाए पाणी। H2O एवू गुंधर मा धरावे छे अथवा तो एवो हाईड्रोजन बंध उदाहरन छे। जारे पन हाईड्रोजन बंधनी वाद थसे तमने पाणी नी अंदर रहला हाईड्रोजन औने ओक्सिजन वच्चे ना हाईड्रोजन बंधनी याद आवी जाए। आनी अंदर आकर्शन बढ अथवा तो जे बंधनू नाम छे एशु थाईया से हाईड्रोजन बंध भौतिक सभाव जे छे एना मा तमें लेवा जाओ तो एव सक्खत बने कराण कि आपड़े उदाहरन तरीके जो याद राखी ले एने तो एचे बरफ और बरफ ना हिसाब अबना तमारे आनामा गुंधर्मो लखी काडवाना तो भौतिक स्थिती तमें एने पकड़ीने दबाव सो तो एजिली दबाए नई एटला माटे एने गुंधर्मा के ओ थव सक्खत विद्यूत नी वाहक तानी वाद करिये तो ए अवाहक छे बरफ मा थी तुनों माइनर वहन थाई सक्षे पण जारे तमें प्योर एकदम सोली फूल बरफ लिदो होये तेना माथी इलेक्ट्रिसिटी पास थाए नई घरे ट्राय करवू नहीं आ स्विकार्य करी लेवू आनी अंदर एनू गलन मिंदू जो लईये तो एनू गलन मिंदू पन के ओ नीचू तमें देख्यू जासे बरफ ने थोड़ी कार बहार मुको छो अने पीड़ी जाए छे इतला माटे एनू गलन मिंदू पन के ओ थावू नीचू थावू तो आणिविया घंन ना तमने त्राण प्रकार आपणे यहां जो लिदा अधुरूविया अने हाइड्रोज बंदिदू एमना आपणे आ गुंधर्मो पन जो लिदा अने ए गुंधर्मो ने आधार एमना उदाहरन पन जो यहां अपणे बीजा वर्गी करण तरफ आगलवदिये बीजू वर्गी करण मा आपणे समझी सू आयन निय घं आयनिय घं मायना नामना आधारे तमें कैसे को छो कि एना घटक कणो मा आपणे सू मलसे आयनो मलसे साधू सिंपल आयनो मतलब जो उदाहरन समझी होए तो एने सी एल नो उदाहरन लई सको छो एने प्लास अने सी एल मायनास एक बीजा साथ है एक आकर्षन ती जोडायला होई अने ए आकर्षन ने आपणे सू कैसू कुलंबिक आकर्षन अथवा तो स्थीर विद्धूतिय आकर्षन स्थीर विद्यूत्य आकर्षन एकला माटे किदू छे कि जारे NaCl घंणी वाद करसो तो सोडियम ना एक आयन नी आसपास 6Cl गोठवाई अनि एवी रिते जो 1Cl नी वाद करसो तो एनी वाजू बाजू 6 Na गोठवाई आवी रितनी सोडियम प्लोराइड एतले के NaCl घं ना स्फटिक नी रचना छे जे वस्तु दर्शावे चे के नामा एक स्थीर विद्यूती आकर्षन बल रहेलू छे बनने नू बैलेंसिंग रे पोजेटिव आयान अने नेगेटिव आयान एक समान रिते एक सर्खा क्रम मा एक सर्खी रिते जोडवाईला होए तो ए प्रकारना आधारे एक आयनिय घं बनावे छे आनी अंदर जारे तमे एननों सभाव देख्षो तो ए सक्खत पंचे पने बरड पंचे देखावे तमे एनन पकडशो तो ए सॉलिल लागशे दबाई नही पन तमे जारे एनने तोडवानों ट्राय कर्शो तो एजिली तुटी जसे इतला माटे एनामा केवाई छे कि ए सक् तुटी सके छे जारे एनी विद्यूत वाहाक तानी वाद करो छो तारे एनामा एव किदू छे के घन अवस्थामा तो अवाहाक छे पन जारे एननू प्रवाही एटला के द्रावन बनासो तो ए पिगलित अवस्थामा विद्यूत नू वहान करे छे आ उदाहरन तमें जोई उच्छे तमें घणिवारे वस्तु नौटिस करी छे के जारे मीठा माथी इलेक्टरिसिटी पास करो छो तो ए पसार थाये नहीं पण जो मीठानू पाणी होए एड़ला कि मीठानू द्रावन बनाए हो आथा तो एगलेलू मीठु होए तो ए विद्यूतु नौवाहास बन्से अमापिगलीत अवस्ता ona जली अवस्ता पण किसको छो अजली अवस्थामा पण ए विध्यूतनों सो कर से वहन कर से गलन मिंदुनी वैत करिये तो एना गलन मिंदु उंचा छे तमे एने डायरेक्ट जारे पिगाळवानों ट्राय कर सो तो एना माड़े तमारे टेंप्रेचर वधारे वापरवू पड़े इजीली ए तरत ओगणी जाये न चिधर करी सको छो. आप्रकारना सवालो जारे पुचाये छे आना माँ तारे सवालो मा ध्यान राख्वानु तमने घणिवार एवा सवाल पुचाये शक्ये छे अमणा मार्च मांत सवाल पुचाये तो मार्च 2020 मां कि घन alte पिगलित अवस्थामा विद्यूतन अवाहक कोणँ छे ? बराबर तेनु आंसर तो सरसेयों जोड़न principle अपिया ता पड़ों पन तमारी पासे सवस्थामा वाहक होई अने पिगलित अवस्थामा वाहक होई यह घन कया छे ? तो ये आएनिय घन आवसे, जार्या उदाहन आपेला होय, तो तहारे तमने येना जे लक्षणों चे, ये लक्षणों याद आई जवा जोईए, घटक कण कईयो, आकर्षण बल कईयो, भवतिक सभाव कईयो चे येना गलन मिंदु केवा चे, ये बद्धुस तमारे याद र आयो चे, एचे धात्विय घन, धात्विय घननी अंदर पण, जारे तमे घटक कर्णी वाद कर्षणों, कैंके धातु चे, तो तमने येना मा आपे जिदु चे, बीन स्थानिक रूत, अथ्वा तो बीन स्थानिक, इलेक्ट्रों ना समोद्रमा घन आयनों, अवे आथाई क आकाई रितनी व्यवस्ता चे, आकाई रितनों तमें समझी सको चो, आनी अंदर एव किदु चे, के इलेक्ट्रों होए, आखा इलेक्ट्रों एवी रिते गोठवाईला चे, के जेवी रिते समोद्रनों पाणी होए, लहर देर लहर, अने एनी अंदर तमारा पोजेटिव गण तरीके जोडाईला होए, तो आजे आकी रिचना थाई, एने केवाई चे, बीन स्थानिक रूत इलेक्ट्रों ना समोद्रमा गण आयानों, आजे वस्तु छे, ए पटिकुलर, जारे पोजेटिव आयान आया आमा जोडाई चे, तो एना मां एनी रिते गोठवाई चे, कि जेवे मां जेम लेयर खसी जाई चे, तो ए लेयर मां मुमेंट्स थती रेशे, आना मां जारे इलेक्ट्रों नों वहन करो चो, इतले के विध्यूत नी वाहकता मलवानी होए, तारे पण एज वस्तु थसे, कि इलेक्ट्रों बीन स्थानिक रूत छे, एतला मां आटे एन गुंधर्मा नी वाहत करिये चे, एनो भौतिक सभाव तो सक्खत जावानों छे, पण ए सक्खत छे, पण एने तमे सु करो चो, टीपी सको चो, एपले ए टीपनिय चे, अने तन्य चे, तिपनिय मतलब एव थाए चे, कि तमे एने टीपी टीपी ने एनो आकार बदली शको अने तन्य एवुचे के जारे तमे एने थुड़ो खेचो छो तो एने टीपी ने तमे जारे खेच्छो तारे एनामा स्ट्रेच मलसे अने ए तमारो खेचाई सके छे तो ए तमारो तन्य एना गुंधर्मामा आवी जै हवे आगल वाद करी एना विद्यूत्य वहन नी आ धात्विय घन मा जो तमारो उदाहरण याद राखी लेऊ है ने ते उदाहरण छे लोखन तो लोखन ना गुंधर्मो ना आधारे तमे आ बद्धाज गुंधर्मो या लखी सको छो तो लोखन नी विद्यूत्वाहाक ता पन्ने खबर छे के घन अवस्थामा होए के पिगलीत अवस्थामा होए ए बन्ने अवस्थामा ए विद्यूत्नू वहन कर से काराण की लोखन ने आपने जोई चे तमे जारे एने इलेक्रिसिटी ना वायर साते कनेक करी दो तो एनामा करांट लागे छे आवस्थूपन घरे ट्राय करवी नहीं आ तमारे एने स्विकार्य करी लेवू अईया घन अवस्था अने पिगलीत अवस्था बन्ने माए वाहक जोवा मले छे अने इनाम कारणे ज अईया धात्विक गुण धर्मना कारणे पन तमे कई सको छो के एनू गलन मिंदू जे छे गणा उचा छे एले प्रमाण मा उचा लखे कांगे घणा उचा जो आनी पच्ची आवसे आनामा तमे आगल्थी जोवासे कि जेम आपड़े भणिये छे आनविय घन आयनिय घन धात्विक गन एम इमना गलन मिंदू मा पन वधारो थतो जाय आनविय घन मा नीचा हता पची आएलिय घन मा थुड़ा उचा आया धात्विय घन मा प्रमाण मा उचा आया आने जारे सहसे हो जे घन पर पची सु तो एक घणा जुचा आवसे आद राख्वानी ट्रिक छे जेधी तमे याद करी शाको चो के कोना गलन मिंदू क्या प्रक आयरन, कौपर, सिल्वर, मैगनेशियम आप्रकानी जी धात्वों छे एनी अंदर तमने आप्रकाना गुंधर्म जोवा मल से जेने आपने कैसु धात्विय घन पदार थुड़ा वर्गी करण पर पहुची जाईए तो ये छेल्लू वर्गी करण तमारी पासे छे एचे सहस सहसेयोजग घन छे एटले एना मा तमे एना नामुपर्ति समझी गया असो क्या नी अंदर सहसेयोजग बंद जोवा मल से पन जो हुँ घटक करणी वाद करू छो तो आना मा परमाणों वच्चे बंद बंद से हमना सुधी तमे आनू जोया आयन जोया तमे बीन स्थाने कु परमाणों ना कंसेथ मा जरे सहसेयोजग बंद ने याद करी लाए तो आपड़े उग जाणिये ची ए कि एक जे बंद होय फो आतो से जरे कारभन-कारभन व्चेविवर्य floss बंद बंद बनत Days meas एक इलेक्ट्रोन बिजा कार्बन ना एक इलेक्ट्रोन साथे भागी दारी मां आपे अने ना अधारे सहसेयोजग बंद तैयार था तो यहां इलेक्ट्रों नी भागी दारी ना अधारे सहसेयोजग बंद बने छे अना यहां पण जारे बंधन निवाद कर सो तो यह कया प्रकानों बंधा होसे सहसेयोजग प्रकानों बंद जोवा मल से बाकी ना वद्धा घन करता आ प्रकानों घन जे छे ए वधु सक्खत जोवा मल से पण आमा तमने सक्खत माटे ना अने मृदु माटे ना बे अलग उदाहना प्या छे जेमके सक्खत निवाद करिये छे तो SiO2 जेने तम्में क्वार्ट्स पन कई सको छो अने क्वार्ट्स एकले साधी सिम्पल तम्में आने रेती पन आपणे कई एछे सिलिका जे छे एज छे पण एनु स्वरूपल लग लग थाए जेनो जेवी रितनो यूस एवी रितने एनो गुंधर्म बदला एना सीवाई जे छे सिलिकान कार्बन चे जे नामा हीरो बराबर छे एना आउप्रांत एलिमिनियम नाइट्राइड आजी छे ए सक्खत गुंधर्म धरावता घनपदार्त ना उदाराण छे जारे मुरूदू मा तमारी पासा आई जेसे ए छे ग्रेफाइड ग्रेफाइड पंड जे छे ए सहसेवज घन्नू जुदाराण चे पणे एनों भौतिक सभाव जे छे ए मृदू छे एटला माटे में किदू के भौतिक सभाव मा तमने बे याद राखा पड़से सक्खत अने मृदू माटे जारे विद्यूत वाहक तानी वात करिए तो जिया सक्खत जे ए अवाहक बने छे अने जे मृदू जे छे ए वाहक मले छे एटला अहिया जारे तमें एव कई सको छो के घन अने पिगलीत अवस्ता अब बन्ने अवस्तामा अवाहक चे जारे एकलू अवाहक लखेलू होए मतलब के बन्ने अवस्तामा अवाहक चे अने एकलू वाहक लख के घन अने पिगली तवस्तामा कोण अवाहक छे अने सवथी छेल्ले आवसे के एना उतकलन मिन्दू गणा गलन मिन्दू जे छे घना उच्चा छे उदाहरण मा याद राखवा माटे सवथी वेश्ट छे हिरो जारे तमे हिरा ने देखो छो हिरा माटे आपने पेलला पन भणी गया छे केमनी रचना एकली श्ट्रोंग छे के जेना आधारे तमे एने जारे पिगलाव हो एनो गलन मिन्दू लेवो हो ए तो ए तमने नीचू म प्रकार थाया अने चारे चार घन नी आपने डिटेल भणी लिदी जेना मा तमने कोई पन पर्टीकुलर एकनू पन पुछाई सके छे इंडिवीजल अलग अलग उदाहरण नाधारे एमसी क्यू पन पुछाई सके छे तो तमारे ए वस्तु एना मा ध्यान राखवी